Hello viewers, welcome to my YouTube channel GREHSONALI. दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी eczema से छुटकारा पाने के लिए कुछ घरेलू उपचारों के बारे में। सबसे पहले तो यह जानते हैं कि eczema होता किस कारण से है। eczema हमारे ब्लड की इम्प्योरिटी की वजह से स्टार्ट होता है। एक बार eczema होने पर अगर आप प्रॉपर दवाई नहीं लें तो यह तेजी से फैलने लगता है। eczema होने पर शुरुआत में बहुत तेज़ खुजली होती है। जोरों से खुजलाने पर वहाँ पर छोटी छोटी नन्ही नन्ही फुंसियाँ निकल आती हैं और इन फुंसियों में तेज जलन और खुजली होने लगती है। इन फुंसियों के पक जाने पर उसमें से चिकनाई वाला लिक्विड निकलने लगता है और जहाँ जहाँ यह लिक्विड लगता है वहाँ वहाँ इन्फेक्शन और अधिक फैलने लगता है। डाइजेशन में प्रॉब्लम होने पर या अधिक समय तक कॉन्स्टिपेशन की समस्या होने पर और महिलाओं में पीरियड्स के समय समस्या होने पर यह eczema तेजी से फैलता है। न्यू लाइफस्टाइल में कई चीज़ों से एलर्जी होने के कारण भी eczema अधिक होता है। एलर्जिक वस्तुओं का कई बार पता नहीं चलने के कारण eczema तेजी से फैलने लगता है। पॉलिस्टर और नायलॉन के सिंथेटिक कपड़े और डिटर्जेंट के संपर्क में आने से भी eczema की प्रॉब्लम हो सकती है। कई स्त्री पुरुष विभिन्न तरह के फल, सब्जियों, अनाज, दालें, घड़ी की चेन, जूते, sandal, nail polish, shaving cream और दूसरे कॉस्मेटिक से एलर्जी के कारण भी eczema से पीड़ित हो सकते हैं। आइए आप जानते हैं eczema की बीमारी को दूर करने के कुछ घरेलू नुस्खे। देसी घी को गर्म कर लें और अब इस घी को कटहल के पत्तों पर लगाकर eczema पर बांधने से आपको तुरंत लाभ मिलेगा। इन कटहल के पत्तों को सुबह शाम जरूर बदलें। दूसरा उपाय है 10 ग्राम आक के दूध को 50 ग्राम सरसों के तेल में पकाकर रखें। अब इस मिक्सचर को eczema पर लगाने से eczema में बहुत जल्दी राहत मिलेगी। इस मिक्सचर को आप सुबह शाम नियमित रूप से लगाएं। तीसरा उपाय है अजवाइन को पानी के साथ पीसकर उसका पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट को eczema पर कुछ दिनों तक लगातार लगाते रहने से eczema जड़ से खत्म हो जाता है। चौथा उपाय है प्याज के बीज यानी कलौंजी को पानी के साथ पीसकर उसका पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट को लगभग 8 से 10 सप्ताह तक दिन में 2 बार eczema पर लेप करने से eczema जड़ से खत्म हो जाता है। पांचवा उपाय है त्रिफला, नीम की छाल और परवल के पत्तों को पानी में उबालकर उसका काढ़ा बना लें। अब इस काढ़े से eczema से इन्फेक्टेड एरिया को साफ करें। ऐसा करने से इस रोग से जल्दी छुटकारा मिल जाता है। नीम की छाल और परवल के पत्तों को पानी में उबालकर उसका काढ़ा बना लें। अब इस काढ़े से eczema से इन्फेक्टेड एरिया को साफ करने से eczema रोग से जल्दी छुटकारा मिल जाता है। छठा उपाय है, नीम के मुलायम मुलायम कोमल पत्तों को नारियल के तेल में काफ़ी देर तक पकाएं, जब तक कि ये नीम के पत्ते जल ना जाएं। अब इस तेल को ठंडा कर लें और इस तेल को eczema से इन्फेक्टेड एरिया पर लगाएं। ऐसा करने से आपको बहुत जल्दी लाभ मिलेगा। नेक्स्ट रेमेडी है, नीम के गुलाबी कोमल पत्तों का रस निकाल लें। अब इसमें थोड़ी सी मिश्री मिलाकर पीने से हमारे ब्लड की सारी इम्प्योरिटी दूर होती है और ऐसा करने से दाद, खुजली, फुंसी भी नष्ट हो जाती है। नेक्स्ट है, नारियल का तेल और कपूर, इन दोनों को मिलाकर किसी बोतल में भरकर रख लें। जब कपूर नारियल के तेल में अच्छे से मिक्स हो जाए तब इस तेल को अपने eczema इन्फेक्टेड एरिया पर रोज लगाएं। ऐसा करने से इन्फेक्शन में और खुजली में बहुत राहत मिलेगी। नेक्स्ट रेमेडी है, तिल के 1 किलो तेल में कनेर की 250 ग्राम जड़ को जलाकर छान लें। तेल में जड़ को डालकर देर तक उबालने से यह जड़ जल जाती है। अब इस तेल को हर रोज eczema पर सुबह शाम लगाने से eczema खत्म हो जाता है। तेल को साफ रुई की सहायता से ही लगाना चाहिए। दोस्तों, यह था आज का मेरा GREHSONALI नुस्खा। मुझे उम्मीद है यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। आप इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। इसी तरह के नए नए अपडेट्स जानते रहने के लिए मेरे GREHSONALI channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए stay fit and stay healthy. Thank you.